आप देख रहे हैं सोगंद टीवी सोगंद वतन की अगर प्रशानी में उनको यहां इंडिया में पना दी जाए तो लगातार देश में जहां मांग चुड़ गई है कि सीमा हैदर को वापस जाना चाहिए लेकिन उस दर्मियान अगर बात की जाए चर्चा की जाए तो आपको बताते चलें कि सीमा हैदर के भारत में रहने की पर महिलाओं के साथ में अत्यतार चार क्या जा रहा है उन महिलाओं के से जबर्दस्ती निकाह करवाया जा रहा है तो कहीं न कहीं पाकिस्तान से लगातार जिस तरीके की खबरे बाहर आ रही है तो ऐसे में आम चुनता क्या सोच रही है क्या वाकिए सीमा हैदर को भारत मे गलत तरीके से आई थिए इंडिया को यह कुछ नहीं है हमारे देश में आप देख लीजिए जहां जहां भी पॉसिबल है लोग जो है इलिगल तरीके से देश में आप भर्राट नहीं चाहिए लेकिन सब को समय साथ देना चाहिए पीछे गौवर्मेंट ने ये कानून भी लाया था कि अगर आसपास के देशों में किसी में हिंदूों पे जुल्म होता है तो सरकार उनको जो है हमारे देश में पना देगी कई लोगों ने इसका विद्रो किया जो मेरी नजर में ऐसा होना नहीं चाहिए अब अगर उस सीमा हैदर की वज़े से पाकिस्तान में अगर कुछ दिक्कत आ रही है तो गवर्मेंट को इसको लेना चाहिए पाकिस्तान की गवर्मेंट से और इंटरनेशनल फॉरॉम में लेना चाहिए तो एटियस ने लगातार कारवाई करी उसारी चीज़े चाहिए लेकिन जब उसके बाद सीमा हैदर से बा पाकिस्तान के लोगों पर विश्वास करना आज के समय जायज है क्योंकि जितनी बार भी देश ने पाकिस्तान पर विश्वास करना आज के समय जायज है या है उसको मुह किखानी पड़ी है इंसान तो वहां भी वैसी है जैसे हम लोग है यह सब वही डिप्लोमेटिक रिष्टों की बात है वहां के भी पॉलिटिकल कंपल्शन होती है यहां के लोग जो है कुछ अलग तरीके से पेश करते हैं तो कुल मिलाके वही है अगर आप सरकार जो इस तरशा में कदम उठाई रही है एक तो जो इलिगल तरीके से आते हैं नैशनल पॉपुलेशन के लिए जो रिष्टर बनाने की बात चल रही है उसको इंप्लीमेंट किया जाए इलिगल लोगों को आने ना जिया जाए देश में और हिंदू अगर वहां पे को पॉंडरी ओपन है तो ऐसी घटनाय तो होती रही लेकिन अब देखे सामने भी आ गई यह पकड़ में भी आ गई बात तो पहले से तो बहतर है देश की शुरक्षा व्यवस्ता आप पहले देखिए इसी करनाट प्लेस में कितनी जगा बम फटते थे और आज की रेट में द चाहिए तो बात करते तो तरह अपनी अपनी रही रहते हैं उसी में से कुछ लोगों ने यह घर रखी ती कि सीवा है दर को अगर देखा जाया तो हमें साथ में यह भी बोलना चाहिए कि आने वाला समय 15 अगस्त का है तो हो सकता है यह सोची संजी शाजिश की गई हो देश के उपर कुछ गलत संदेश या उस तरीके की घटना घटित होने के लिए एक इंडिविजियल अगर आ गया देश में और वो बेटियस की नजर में है तो उसकी वज़े से कुछ ऐसा हो पाएगा देश में यह मुझे नहीं लगता है जो आप जो भी बात कर रहे हैं मैं पूरे क्या कुछ राय है तो उस पर इन्हों ने अपनी राय रखी और आपको की क्या कुछ राय है कमेंट शिशन पर जरूर बताईगा फिलाल तब तक के लिए आप बने रहे हैं सोगंद टीवी पर कैमरा पर संद्रोहित के साथ आस्थाति बारी आप देख रहे हैं सोगंद टीवी सोगंद वतन की